राजधानी रांची के मोराबादी मैदान के वैसे अस्थान जो बेकार है वहाँ वेस्ट मटेरियल से बेंच और कुर्सी बनाए जा रहे हैं साथी साथ पेड के बीच में सेल्फी पॉइंट भी बनाई जा रही है लेकिन ये सब महज 72 घंटे के अंदर किया जाना है इस वक्त मैं मौजूद हूँ राजधानी रांची के मोराबादी में पहले तो आप तस्वीर के माधिम से देख सकते हैं कि राजधानी रांची के मोराबादी मैदान के जो वेस्ट पार्ट थे जो बिकार स्थान था वहाँ पर वेस्ट मेटेरियल से बेंच और कुर्सी बना रहा है इसके तहट भारत सरकार के आवासन और शहरी कार्यमंत्राले अंत्रगत स्मार्ट सिटी मिसन भी देश के सभी स्मार्ट शहरों में 72 घंटे में प्लेसमेकिंग की योजना पर काम कर रहा है आपको बता दे कि इसी को लेकर राजधानी राची के मोरहबादी मैदान के द किसी स्थान जो बेकार है या फिर कह सकते हैं जो स्थान बेकार पड़ा हुआ था राजधानी राची का सबसे जादा लोग यहाँ पर पहुंसते थे मोरहबादी के इसी छोर पर पहुंसते थे दक्षिनी छोर पर पहुंसते थे और यहाँ पर बैठे रहते थे लेकिन जिस साथ वेस्ट मेटेरियल से कुरसी और बेंच बनाये जा रहे हैं इसके अलावा 72 घंटे तक चलने वाले प्लेस मेकिंग कारिकरम के दौरान विभिन कारिकरम आयोजीत भी किये जाएंगे जिसमें बच्चों से जुड़े कारिकरम को जादा प्राथ मिक्ता दी जाएगी हलाकि ये राजधानी राच्ची का दक्षिनी छोर है यानि की मोरहा मादी मैदान के ठीक निकट यहाँ पर जिस तरीके से देश आजादी के अमरित महसो मना रहा है उसी को लेकर राजधानी राच्ची के इस छोर को 72 गंटे का या फिर 75 गंटे का अल्टिमेटम दिया गया है कि यहाँ को बहुत ही सुन्दर बनाया जाए हर वर्ग के लोग यहाँ पर लुफ्त उठा सकते हैं यहाँ पर पहुंच सकते हैं और बच्चों से जुड़े जितनी भी कारेकरम होंगे उसको जादा से जादा प्राथ मीक्ता दी जाएगी तो वेस्ट माटेरियल से यहाँ पे कुरसी बेंच बनाये जारे साथ ही साथ प